नमस्कार, News India देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पूजा अग्रवाल। बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। शुरुआत बुलेटिन की बड़ी खबर के साथ करेंगे। संसद भवन की सुरक्षा में सेंध मामले में दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की काउंटर इंटेलिजेंस ने छठे आरोपी महेश को गिरफ्तार कर लिया है। मामले में पहले गिरफ्तार किए गए ललित झा और महेश को पुलिस इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड मान रही है। पुलिस को शक है कि इन्हीं दोनों ने षड्यंत्र रचा। आपको बता दें कि बृहस्पतिवार को देर रात ललित झा के साथ महेश भी दिल्ली आकर कर्तव्य पथ थाने में पुलिस के समक्ष समर्पण कर चुका था, लेकिन पुलिस ने केवल ललित झा को ही गिरफ्तार किया था, जिसके बाद अब महेश जो है उसकी भी गिरफ्तारी हो गई है और अब उससे भी पूछताछ की जाएगी। पूछताछ में कई सवाल और जवाब होंगे और इसके साथ ही ये भी पता चल पाएगा कि आखिर ये सब कुछ सदन में जाना, वहां हंगामा करना और वहां पर वो पीले रंग का स्प्रे का इस्तेमाल करना, धुआं भर देना सदन में, सदन के बाहर भी इस तरह से विरोध करना, प्रदर्शन करना, आखिर इन सबके पीछे कारण क्या था। तो वहीं इसी संसद हमले पर rahul gandhi ने अपना बयान दिया है। बेरोजगारी की वजह से संसद में घटना हुई है। देश में सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है। युवाओं को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। संसद में सुरक्षा चूक की घटना पर कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने यह बयान दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा क्यों हुआ, क्या इस पर किसी ने विचार किया? देश में मुख्य मुद्दा बेरोजगारी है। प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों के कारण देश के युवाओं को रोजगार नहीं मिल पा रहा है और इसके पीछे कारण बेरोजगारी और महंगाई है।
हुई सुरक्षा ब्रीच हुई है, वो वो है, बट क्यों हुई? जो देश में सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का मुद्दा, जो पूरे देश में उबल रहा है, अ, मोदी जी की पॉलिसीज के कारण हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है। तो ब्रीच जरूर हुई है, बट इसके पीछे कारण बेरोजगारी है।
वहीं संसद में सुरक्षा चूक की घटना पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि ये गंभीर मामला है और इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। हम सदन में बार-बार कह रहे हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री आकर बयान दे, लेकिन वो वहां नहीं आना चाहते हैं और बयान नहीं देना चाहते हैं। ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है।
नहीं चाहते।
स्पीकर जो कि कस्टोडियन होते
सिक्योरिटी जो ब्रीच हो गई है, ये गंभीर मामला है और इस पे सरकार ध्यान देना चाहिए। और हम पार्लियामेंट में बार-बार ये कह रहे हैं कि होम मिनिस्टर आकर स्टेटमेंट दे, लेकिन होम मिनिस्टर वहाँ आना नहीं चाहते और स्टेटमेंट देना नहीं चाहते। क्यों हुआ, कैसा हुआ, क्या कारण है, इसके बारे में कोई बताना भी नहीं चाहते हैं। पाँच मिनट का स्टेटमेंट हाउस में आकर देकर क्लैरिफाई करके हाउस चलाने के लिए वो तैयार नहीं है। ये अच्छी बात नहीं है डेमोक्रेसी के लिए। और खैर, जो लोग डेमोक्रेसी को मानते ही नहीं तो उनके सामने बोलने में कोई।
तो वहीं बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर rahul gandhi के संसद वाले बयान पर पलटवार किया है। संसद की सुरक्षा में जो चूक हुई है, इस मामले में जांच की जा रही है और जो कोई भी दोषी है उसे छोड़ा नहीं जाएगा। लेकिन rahul gandhi कुछ भी बोलने से पहले एक बार सोच समझ ले कि आखिर वो क्या बोल रहे हैं और क्या बयान दिया जा रहा है।
स्पीकर जो कि कस्टोडियन होते हैं, अभिरक्षक होते हैं, अभिभावक होते हैं पार्लियामेंट के, पार्लियामेंट सेक्रेटेरिएट के, पार्लियामेंट परिसर के, वो एडमिनिस्ट्रेटिवली भी उनको देखते हैं उन चीज़ों को और कॉन्स्टिट्यूशनली भी वो कस्टोडियन और गार्डियन माने जाते हैं पूरे पार्लियामेंट परिसर के। उन्होंने उसी समय पर एक वक्तव्य जारी किया। उसी समय पर उन्होंने उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए। उसी समय पर उन्होंने तमाम जो विपक्ष के नेताओं के जो फ्लोर लीडर्स है, पार्टियों के फ्लोर लीडर्स है, उनको न्योता दिया कि वो आकर अपने अपने सुझाव रखें और उसी समय पर कार्रवाइयां शुरू हो गई। क्योंकि ये घटना जो हुई थी, ये पहले भी ऐसी घटनाएं हुई है। The speaker, who's the custodian, who's the guardian of the parliamentarian secretariat, immediately issued a statement, immediately called for a high-level inquiry, immediately invited floor leaders of the opposition parties for a discussion to avail their suggestions on this, because this is not a one-off incident. This has taken place in the past. Speaker.
मुंबई में युवती को कार से कुचलने की कोशिश की गई। बड़े अधिकारी के बेटे पर यह आरोप लगाया। तीन आरोपियों के खिलाफ मामला भी दर्ज कराया गया। मुंबई से सटे ठाणे से एक मामला सामने आया है। यहाँ एक Instagram इन्फ्लुएंसर और 26 साल की ब्यूटिशियन प्रिया सिंह ने अपने प्रेमी पर कार से कुचलने का गंभीर आरोप लगाया है। प्रिया सिंह ने आरोप लगाया है कि एक वरिष्ठ नौकरशाह का बेटा और उसके दो दोस्तों ने उसके साथ मारपीट की और अपनी एक्सयूवी कार उस पर चढ़ा दी। पुलिस ने बताया कि इस घटना में पीड़िता प्रिया सिंह गंभीर रूप से घायल है और फिलहाल एक निजी अस्पताल में इलाज उसका चल रहा है। पीड़िता का दाहिना पैर टूट गया है, वहीं पेट और पीठ और बाह, जो बाहें हैं उस पर गंभीर चोट की निशाने आई हैं। पुलिस ने प्रिया की शिकायत के आधार पर तीन आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। हालाँकि अब तक इस मामले में कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है।
चार बजे घोड़बंदर रोड पे होटल कोर्टयार्ड के सामने सर्विस रोड पे पीड़ित और संशयित आरोपी विश्वजीत गायकवाड़, रोमिल पाटिल और सागर शेळके, उनके बीच में कोई वाद विवाद हुआ, झगड़ा हुआ। उसके बाद पीड़ित हॉस्पिटल में एडमिट हो गई और हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद पुलिस ने उनका सविस्तर स्टेटमेंट जवाब नोंद किया है और वो जवाब के अनुसार आगे का गुना दाखिल करने।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे का एक वीडियो सामने आया, जिसमें एकनाथ शिंदे और अन्ना हजारे एक दूसरे से मोबाइल फोन पर बातचीत करते नजर आ रहे हैं। बता दें कि महाराष्ट्र विधानसभा से लोकायुक्त विधेयक दृश्य पारित कराने को लेकर बातचीत का ये दौर जारी रहा। राजस्थान के सीकर से बड़ी खबर आपको बता दें, बच्चों से भरी स्कूल बस पलट गई। हादसे में तेरह बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। ग्रामीणों ने बस के तोड़े शीशे शीशे तोड़कर बच्चों को बाहर निकाला गया। घायल बच्चों को फिलहाल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मौके से ड्राइवर फरार है और जाँच की जा रही है आखिर यह हादसा हुआ कैसे, आखिर बस दुर्घटनाग्रस्त कैसे हुई। फिलहाल इस घटना में तेरह बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। तस्वीरें लगातार आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये जो पीले रंग की बस आपको नजर आ रही है, यही पलटी और पलटने के बाद जो बच्चे इस बस में सवार थे उसमें से तेरह बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल पहुंचाया गया, इलाज वहां पर चल रहा है। लेकिन आप ये देखिए लोगों की तत्परता आखिर कितनी ज्यादा थी, लोग इतने ज्यादा एक्टिव थे कि जैसे ही हादसा हुआ आसपास के लोग वहां पर पहुंचे, बस के शीशों को तोड़ा गया और बच्चों को बाहर निकाला गया। हालांकि बड़ी बात यह है कि ड्राइवर जो है वो अभी फरार है और जांच की जा रही है कि आखिर यह हादसा कैसे हुआ, क्या कमी थी, क्या मैनेजमेंट में कोई कमी थी या फिर ड्राइवर की कोई लापरवाही थी। ग्रेटर नोएडा से मुठभेड़ की खबर सामने आई। पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुआ है। मुठभेड़ के दौरान बदमाश को लगी गोली, पुलिस ने घायल बदमाश को किया गिरफ्तार। मौके से दूसरा बदमाश फरार हो गया। जांच तेज चल रही है और गार्ड की पीट पीट कर हत्या का मामला सामने आया है। चौदह अगस्त को हुई थी सुरक्षा गार्ड की हत्या। बंगाल के उल्लूबेरिया के पास एक बड़ा हादसा टल गया, जहां हावड़ा से मुंबई जा रही ट्रेन के दो डिब्बे अलग हो गए। हालांकि इस घटना में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। अधिकारियों ने बताया कि घटना करीब साढ़े नौ बजे की है, जब हावड़ा मुंबई मे, मेल के जब हावड़ा मुंबई रेल के दो डिब्बे डीरेल हो गए और यह हादसा हो गया। तो फिलहाल ये खबर आपको दिखा रहे हैं, किसी के हताहत होने की खबर फिलहाल नहीं है। अच्छी बात है ये। बंगाल के बंगाल में यह हादसा हुआ है, तस्वीर आपके सामने है। हरिद्वार में शत्रु संपत्ति को खुर्द-बुर्द करने का मामला सामने आया है। शिकायत के बाद दो पीसीएस सहित 28 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें 10 लोक सेवक के भी नाम शामिल हैं। एसपी विजिलेंस धीरेन्द्र गुंजियाल ने मुकदमे की पुष्टि की। दरअसल हरिद्वार जिले के ज्वालापुर क्षेत्र में 21 बीघा शत्रु संपत्ति थी, जिसे सरकार को सौंपा जाना था, लेकिन अपने निजी लाभ के लिए कुछ पीसीएस अधिकारियों ने भू माफियाओं के साथ मिलकर संपत्ति को सरकार को सौंपने के बाद रजिस्ट्रियाँ करवानी शुरू कर दी और बड़े पैमाने पर शत्रु संपत्ति बेच दी। बताया जा रहा है कि मामले में अब तक फर्जी तरीके से 10 से अधिक रजिस्ट्रियाँ करवाई जा चुकी हैं, जिसकी जानकारी किसी तरह विजिलेंस को मिली है, जिसके बाद अब इस मामले में जाँच की जा रही है। जाँच में मामले की सत्यता को देखते हुए विजिलेंस के देहरादून सेक्टर ने 28 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। हनुमानगढ़ जिले के गोगामेड़ी इलाके में देर रात हुआ भीषण सड़क हादसा। दरअसल एक बोलेरो और पिकअप की टक्कर से इस हादसे में तीन युवकों की मौत हो गई। एक अन्य की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है। गोगामेड़ी पुलिस थाना अधिकारी राधेश्याम कार्रवाई कर रहे हैं। केरल के मलप्पुरम में बड़ा हादसा हो गया है। बस और ऑटो में जोरदार टक्कर हो गई। सड़क हादसे में पाँच लोगों की मौत हो गई। आपको बता दें कि कर्नाटक से तीर्थ यात्रियों को सबरीमाला ले जाया जा रहा था और उसी वक्त यह हादसा हुआ। मरने वालों में बच्चे और महिलाएँ भी शामिल हैं। घायलों को अस्पताल में फिलहाल भर्ती कराया गया है, जहाँ उनका इलाज चल रहा है। तो बस और ऑटो में टक्कर हुई और इस हादसे में बच्चे समेत महिलाओं की भी जान गई है। केरल के मलप्पुरम में ये बड़ा हादसा हुआ, जहाँ बस और ऑटो आपस में टकरा गए। सड़क हादसे में पाँच लोगों की जान चली गई है, जिसमें बच्चे और महिलाएँ भी शामिल हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं केरल के मलप्पुरम से, जहाँ एक ऑटो की टक्कर हो गई और इस टक्कर में पाँच लोगों की जान चली गई, जिसमें महिला और बच्चे शामिल हैं। हालाँकि पुलिस फिलहाल मामले की कार्रवाई की कर रही है। जो घायल है उन्हें अस्पताल पहुँचाया गया है इलाज के लिए और जिन्हें अस्पताल पहुँचाया गया है उनका इलाज भी चल रहा है। फिलहाल मृतकों के शव को भी अस्पताल पहुँचा दिया गया है और परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
महाराष्ट्र के नागपुर से शादी से वापस आ रही एक कार हादसे का शिकार हो गई। कार और एक अज्ञात वाहन में भीषण टक्कर हो गई, जिसके कारण छह लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई और दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। तस्वीरें आपके सामने। इस भीषण सड़क हादसे में कार के परखच्चे उड़ गए। जानकारी के मुताबिक फ़िलहाल घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है और पुलिस मामले की जाँच पड़ताल में भी जुट गई है। तो वहीं राजस्थान में नई सरकार का गठन हो गया है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा ने डिप्टी सीएम पद की शपथ ले ली है। वहीं मुख्यमंत्रियों के नामों पर हाई लेवल का मंथन हो रहा है कि आखिर मंत्री अब किसे बनाया जाएगा। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री की तरह मंत्रियों के नाम भी बीजेपी हाईकमान तय करेगी। दिल्ली से मोहर लगने के बाद मंत्रिमंडल का गठन होगा और फिर राजभवन में शपथ दिलाई जाएगी। छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार विधानसभा शीतकालीन सत्र से पहले हो सकता है। मिली जानकारी के अनुसार 17 दिसंबर यानी कि कल सीएम साय दिल्ली में हाईकमान से मंत्रिमंडल को लेकर चर्चा कर सकते हैं और इसी मुलाकात के बाद कैबिनेट का गठन भी हो सकता है। बता दें कि राज्य में मुख्यमंत्री समेत तेरह नेता कैबिनेट में शामिल हो सकते हैं। अब तक मुख्यमंत्री और दो उप मुख्यमंत्री नियुक्त हो चुके हैं, बाकी दस और मंत्री बनाए जाने हैं। हालाँकि इसको लेकर दावेदार जो है वो पंद्रह हैं। अब ऐसे में पंद्रह में से सिर्फ़ दस नाम वो कौन से होंगे, ये आला कमान तय करेगा। छत्तीसगढ़ में नवगठित बीजेपी ने पहला विधानसभा सत्र 19 से 21 दिसंबर तक आयोजित करना है, लेकिन उससे पहले ही मंत्रिमंडल का शपथ ग्रहण हो सकता है। इसके साथ ही विष्णुदेव साय ने कहा कि आज बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है और ये पार्टी विचारधाराओं की पार्टी है। इसमें नीति नियम होते हैं और कार्यकर्ताओं का सम्मान भी होता है। अगर कार्यकर्ता निष्ठा ईमानदारी के साथ परिश्रम करता है तो इसका फल उसे ज़रूर मिलता है।
भारत के दौरे पर ओमान के सुल्तान हैतम बिन तारिक pm modi से उन्होंने मुलाकात की है। हैदराबाद हाउस में pm modi और सुल्तान की मुलाकात हुई। pm modi की हैतम बिन तारिक के साथ द्विपक्षीय वार्ता भी हुई। कई व्यापारिक समझौतों पर हस्ताक्षर होने के भी आसार हैं। आपको बता दें कि ओमान के सुल्तान हैतम बिन तारिक भारत के तीन दिवसीय दौरे पर हैं। राष्ट्रपति भवन में हैतम बिन तारिक का औपचारिक स्वागत किया गया, जिसकी तस्वीरें आपके सामने हैं। इस दौरान वहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और pm modi मौजूद रहे। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज का दिन भारत और ओमान के संबंधों में एक ऐतिहासिक दिन है। आज 26 साल बाद ओमान के सुल्तान राजकीय दौरे पर भारत आए हैं। मुझे और 140 करोड़ भारतवासियों को आपका स्वागत करने का अवसर मिला है। मैं सभी देशवासियों की ओर से आपका हृदय से बहुत अभिनंदन और स्वागत करता हूं।
के डेलीगेट्स, आप सभी का भारत में स्वागत करते हुए मुझे हार्दिक खुशी हो रही है। आज का दिन भारत और ओमान के संबंधों में एक ऐतिहासिक दिन है। आज 26 साल के बाद ओमान के सुल्तान स्टेट विजिट पर भारत आए हैं और मुझे और 140 करोड़ भारतवासियों को आपके स्वागत करने का अवसर मिला है। मैं सभी देशवासियों की तरफ से आपका हृदय से बहुत बहुत अभिनंदन करता।
विजय दिवस के मौके पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई है। pm modi ने शहीद जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की। राजनाथ सिंह वहां पर पहुंचे और राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर पहुंचने के बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की है। तो विजय दिवस के मौके पर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह श्रद्धांजलि अर्पित करते नजर आए। उसकी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। विजय दिवस के मौके पर सभी उन वीर जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई जिन्होंने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण न्यौछावर किए और हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गए 140 करोड़ की इस देश भारतवासियों के दिलों में।
ये ट्वीट भी हम आपको दिखा रहे हैं। pm modi ने एक ट्वीट किया है आज, जिसमें उन्होंने लिखा है कि विजय दिवस पर हम उन सभी बहादुर नायकों को हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं जिन्होंने 1971 में निर्णायक जीत सुनिश्चित करते हुए कर्तव्य निष्ठा से भारत की सेवा की। उनकी वीरता और समर्पण राष्ट्र के लिए अत्यंत गौरव का स्रोत है। उनका बलिदान और अटूट भावना हमेशा लोगों के दिलों और हमारे देश के इतिहास में अंकित रहेगा। भारत उनके साहस को सलाम करता है और उनकी अदम्य भावना को याद करता है। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी। वहीं रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने भी विजय दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर पुष्पांजलि की। तो वहीं भोपाल के शौर्य स्मारक पहुँचे हैं सीएम मोहन यादव। सीएम मोहन यादव ने शहीदों को नमन किया। विकसित भारत संकल्प यात्रा को लेकर सीएम ने कहा कि पीएम चाहते हैं कि हम और अच्छा काम करें। बीजेपी की योजनाओं का लाभ सबको मिलेगा। और इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। आप कहीं मत जाइए और देखते रहिए News India. नमस्कार।